हेलो प्यारे बच्चों स्वागत है आपका आज के वीडियो में जहां हम पढ़ने वाले हैं कक्षा चार की रिम जिम से पाठ बारा सुनीता की पैया कुरसी सुनीता सुबह साथ बचे सोकर उठी कुछ देड़ तो वह अपने बिस्तर पर ही बैठी रही वे सोच रही थे कि आज उसे क्या क्या काम करने हैं उसे याद आया कि आज तो बाजार जाना है सोचते ही उसकी आँखों में चमक आ गई सुनीता आज पहली बार अकेले बाजार जाने वाली थी उसने अपनी टांगों को हाथ से पकड़ कर खीचा और उन्हें पलंग से नीचे की और लटकाया फिर पलंग का सहरा लेती हुई अपनी पया कुर्सी तक बढ़ी सुनीता चलने फिनने के लिए पया कुर्सी की मदद लेती है आज वे सभी काम फुर्ती से न प्यार हो गई माने में इस पर नाश्टा लगा दिया था मा अचार की बोतल पकड़ाना सुनीता ने कहा अलमारी में रखी है ले लो माने रसोई घर से जवाब दिया सुनीता खुच जाकर अचार ले आई नाश्टा करते करते उसने पूछा मा बजार से क्या क्या लाना है एक किलो चीनी रानी है, पर क्या तुम अकेले संभालोगी, पक्का सुनीता ने मुस्कुराते हुए कहा, सुनीता ने मा से जोला और रुपे लिए, अपनी पया कुर्सी पर बैठ कर वे बजार की और चल दी, सुनीता को सड़क की जिंदी की देखने में मज़ा आता है, चुक के मैदान में उसे एक लड़की दिखी, जिसकी मा उसे वापस लेने के लिए आई थी, दोनों एक दुसरे को टुकु टुकु देखने लगे, फिर सुनीता को एक लड़का दिखा, उस बच्चे को बहुत सारे बच्चे चोटी चोटी बुला कर चिड़ा रहे थे, उस लड मेई तरफ भला इस तरह क्यों देख रहे हैं, खेल के मैदान वाली चोटी लड़की सुनीता को दुबारा कपड़ों की दुकान के सामने कड़ी मिली, उसकी मा कुछ कपड़े देख रहे थी, तुम्हारे पैस ये अजीब सी चीच क्या है, उस लड़की ने सुनीता से पू आया, अंद में सुनीता बाजार पहुंच गई, दुकान में घुसने के लिए उसने सीडियों पर चड़ना था, उसके लिए ये करपाना मुश्किल था, आसपास के सब लोग जल्दी में थे, किसी ने उसकी तरफ धहन नहीं दिया, अचानक जिस लड़की को छोटू कहकर चिड़ाया जा रहा था, वह उसके सामने आकर खड़ा हो गया, मैं आमित हूँ, उसने अपना परिचय दिया, क्या मैं तुम्हारी कुछ मदद करूँ, मेरा नाम सुनीता है, सुनीता ने राहत की सांस ली और मुस्करा कर बोली, पीछे से पैडल को पैर से जरा दबाओ, य मैं दुकान तक पहुँँच सकती हूं, दुकान में पहुँच कर सुनीता ने एक किलो चिनी वांगी, दुकानदार उसे देखकर मुस्कराया, चिनी की ठहली पकड़ाने के लिए उसने हाथ आगे बढ़ाई था कि दुकानदार ने ठहली उसकी गोदी में रख दी, सुनीत अमित ने कहा शायद तुम्हारी पैया कुर्सी के कारण ही वो ऐसा वेवार करते हैं अमित ने कहा पर इस कुर्सी में भला ऐसी क्या खास बात है मैं तो बच्पन से इस पर बैट कर चलाती हूँ सुनिता ने कहा अमित ने पुछा पर तुम इस पर क्यों बैटती हो मैं पैरों से चल ही नहीं सकती इस पैया कुर्सी के पैयों को घुमा कर ही मैं चल फिर पाती हूँ लेकिन फिर भी मैं दूसरे बच्चों से अलग नहीं हूँ मैं वो सारे काम कर सकती हूँ जो दूसरे बच्चे कर सकते हैं सुनिता ने कहा नहीं हम दोनों दूसरे बच्चों जैसे ही है अमित ने दोबारा अपना सिर नाम हिलाया और कहा देखो तुम पईया कुरसी पर बैठ कर चलती हो मेरा कद बहुत चोटा है हम दोनों ही बाकी लोगों से कुछ अलग है सुनीता कुछ सोचने लगी उसने अपनी पईया कुरसी आगे की और खिसकाई अमित भी उसके साथ साथ चलने लगा सड़क पार करते समय सुनीता को फरीदा फिर नजर आई इस बार फरीदा ने कोई सवाल नहीं पूछा अमित जट से सुनीता की पईया कुरसी के पीछे चड़ गया फिर दोनों पईया कुरसी पर सवार होकर झाल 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 झाल